असलाम लेकूम कैसे हैं आप सर्थ तो आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं एक्ससाइज 1.2 के कुस्सर नमबर 1 का पार्ट नमबर 5 तो मेरे पास ये क्लास 10 मिटमेटिक्स की बुक है साइंस क्रूप की और उसका ये चेप्टर नमबर 1 चल रहा है आप इसी फेजुक पेज के थुरू अपने कुस्सर को सजेशन को मुझ तक भी पुचा सकते हैं तो आइए स्टार्ट कर लेते हैं कुस्स नमबर 1 को इसकी स्टेटमेंट को हम रीट करेंगे और इसका पार्ट को जो है पार्ट नमबर 5 को हम सॉल्फ करेंगे आज इस वीडियो में मैंने इसकी स्टेटमेंट को और इसके पार्ट को नीचे नोट डाउन कर लिया वहीं से इसको रीट करते हैं समझते हैं और सॉल्फ करना स्टार्ट करते हैं तो अब आपको सामने स्क्रीन पर question number 1 की statement लिखी भी नज़र आ रही है यहाँ पे लिखा हुए solve the following using quadratic formula तो आपसे कहा जा रहा है कि आपने इस equation को जो के quadratic equation है quadratic formula के help से solve करके दिखाना है solve करने का मतलब होता है किसी equation को कि उसके अंदर जो variable involved है या जो unknown values हैं उसकी values find out करना अब इससे पहले पिछली exercise में हम दो method सीख चुके हैं किसी भी quadratic equation को solve करने के एक है completing square method और एक है factorization method तो अगर किसी quadratic equation की factorization possible ना हो रही हो तो quadratic formula ही वो formula होता है जो मैं at the end help करता है जिसकी मुदद से हम किसी भी quadratic equation को solve कर लेते हैं तो आईए अब इसका solution start करते हैं तो सबसे पहले मैंने आपको बताया है जब भी आपके पास कोई quadratic equation आए solve करने के लिए जिस तरह के आपको सामने given है quadratic equation आपने सबसे पहले इसको standard form में convert करना होता है यानि equation आपकी standard form में लिखी होनी चाहिए जिसका roughly मतलब यह होता है कि जो variable के उपर square आ रहा है वो वाली term पहले जिस तरह आप देखें 6x2 को पहले होना चाहिए यह बिल्कुल ठीक है पहली जगा पहली जगा पहली लिखी हुए उसके बाद simple variable वाली term होनी चाहिए जैसे यहाँ पर 7x लिखावा है यानि negative 7x लिखावा है तो इस negative 7x को 6x2 के बाद होना चाहिए लेकिन वो end पे है और at the end constant होना चाहिए यानि इस minus 3 जिसको हम constant बोलते इसको end पे होना चाहिए और वो यहाँ पर बीच में लिखा हुए तो इसका मतलब है इस quadratic equation की arrangement according to standard form नहीं है तो जब भी क्यों quadratic equation ऐसी है आपने सबसे पहले इसको standard form में convert करना है तो आईए पहले इसको standard form में लिख देते तो x square वाली terms पहले होनी चाहिए यानि 6x square यह पूरी एक term है इसको सबसे पहले लिखना चाहिए तो यह सबसे पहले हमने लिख दी पहले भी यहाँ पहले ही थी इसके बाद यह minus 7x वाली term होनी चाहिए थी तो इसलिए मैं इसको इसके बाद लिखूँगा minus 7x और at the end constant होना चाहिए था तो at the end constant लिखूँगा उसके पीछे minus का sign है तो लिखूँगा minus 3 और equal to 0 वैसे का वैसे ही लिख दूँगा तो इसको बोलते हैं standard form जब आप अपनी quadratic equation को standard form में लिख ले अब आपने इसको compare करवाना है अपनी standard quadratic equation से जिसकी मदद से आपको a, b और c की values पता चलेंगी तो अब हमें यहाँ पर लिखनी पड़ी की statement के comparing equation इसका नाम रख दे ताकि असान नहीं हो जाए मैं इसका नाम 1 रख रहा हूँ तो आप लिख लें comparing equation 1 with standard form of quadratic equation with standard form इसको general form भी कहते हैं of quadratic equation तो आपको यह standard form जो है quadratic equation की याद होनी चाहिए क्योंकि आपको इसको बार-बार use करना पड़ेगा तो standard form of quadratic equation क्या होती है वो होती है आगे मैं लिखने लगा हूँ वो होती है ax square plus bx plus c equal to 0 यानि बिल्कुल वैसे ही जैसे मैंने आपको भी उपर समझाई थी कि जिसके अंदर आपके पास x square वाली terms पहले simple x वाली term बाद में और constant end पे आता है अब x की जगा पर कोई भी variable हो सकता है बस मैंने आपको उसकी निशानी के तौर पर बता दिया कि उसके उपर square होगा तो उसको आपने start में रखना है तो अब आपने इस वाली equation को equation number 1 को और equation number 2 को compare करना है compare कैसे करेंगे? coefficient के लहास से यहाँ पर आप देखें x square के साथ क्या लिखा हो है? a तो आप उपरली equation में देखें x square के साथ क्या लिखा हो है? 6 तो अगर इन दोनों को compare किया जाए तो इधर x square के साथ a है तो इधर भी x square के साथ a ही होना चाहिए तो इधर 6 है तो इसका मतलब है a लाजमी किसके equal होगा? 6 के तो आपको पता चल गया कि a की value क्या है? 6 तो यह आपने यहाँ पर लिख दिने है कि a की value मरपस क्या आई है? वो आई है 6 ठीक है? अब आप आप ये चलते b की value निकालते हैं तो इधर x के साथ b है तो उधर x के साथ क्या है? minus 7 अगर इधर x के साथ b है तो उधर भी x साथ b होगा तो इसका मतलब है जो minus 7 है वो b के equal है तो इसलिए आप यहाँ पर minus 7 लग दें at the end c है तो c ए end पर constant है उधर end पर देखें क्या constant है? उधर end पर minus 3 है तो आप c को लिख देंगे minus 3 के equal तो इससे आपको पता चल गया a की value 6 है, b की value minus 7 है और c की value minus 3 है इसको आप खुद से भी देख सकते थे कि यह x square का जो coefficient होता है या यह x square के साथ जो लिखा होता है उसको a बोलते formula, अब आपको यह quadratic formula याद होना चाहिए क्योंकि यह आपको लिखा बानी आएगा, आपकी memory में होगा तो ही आप इसको लिख पाएंगे, तो quadratic formula क्या होता है? quadratic formula होता है x is equal to minus b plus minus square root of b square minus 4ac over 2 है जब इसको आप multiple times use करेंगे अपने courses में, आपको यह याद ही हो जाएगा अब आपने just उपर से जो a, b और c की values हैं, वो इसमें put कर देंगी है अब याद रखें, usually यहाँ पर x e आता है, लेकिन यह लाजमी नहीं है अगर आपकी equation में variable y होगा, तो आपने यहाँ पर y लिखना है तो अभी x e है, तो x e लिखेंगे, equal का sign, b की value लिखेंगे आप देख सकते हैं, b की value minus 7 है, एक minus यहाँ पर b है तो एक minus पहले यह वाला लगा देंगे, और b की value इस तरह brackets में minus 7 लिख देंगे plus minus का sign, यानि दो possible values होंगी, एक positive, एक negative आगे इस तरह का root हम use करेंगे, b पे square आ रहा है, आप देख सकते हैं तो minus 7 value put करें b की जगा पर, और उसके उपर आप इस तरीके से square डालने brackets लाल के, minus 4 वैसे a आपके पास 6 है, यहाँ पे पहले ही mentioned है, आप a की जगा पे लिख दे 6 और c आपके पास minus 3 है, तो उसकी value यहाँ पे brackets में लिख दे minus 3 आप इस तरीके से नीचे line डालें, और नीचे 2a है, तो 2 लिखें और a की value 6 है, तो brackets में इस तरीके से 6 लिख लें, तो मैंने a, b और c की values यहाँ पर put कर ली, अब आपने क्या करना है, इनको solve कर लेने तो यह minus minus क्या होता है, plus, यानि यह plus 7 हो जगा, आगे plus minus वैसे का वैसे square root डालें, किसी भी negative number का जब square करते हैं, यानि brackets लगी होती हैं, और वो square होता है, तो positive हो जाता है, तो 7 का square क्या हो जगा, 49, यानि आप यहाँ पर लिख सकते हैं, positive 49, मैं आपको calculator से भी करके दिखा देता हूँ, आपको अला हूँ है, तो minus 7 का square करें, तो देखें, क्या आता है, 49, तो आप यहाँ पर लिखेंगे 49, अब यह तीनों values multiply हो रही हैं, तो आप इसको multiply करके यहाँ पर लिखेंगे, 4, 6 से multiply हो रहा है और minus 3 से, तो 4 multiply by 6, multiply by minus 3, यह मैंने calculator में type किया, तो आया minus 72, एक minus पहली है, तो minus minus, प्लस, तो प्लस 72 आप लिख देंगे, साइन का आपने ख्याल रखना है, 2, 6 times कितना होता है, 12, अब नीचे आजए, x is equal to plus 7, plus minus, अब आपने यहाँ पर क्या करना है, 49 में 72 को add कर देना, तो 49 प्लस 72, तो आपके पास क्या आगया, 121, तो यहाँ पर आगया 121, उसके ओपर square root, और नीचे आपके पास क्या बच गया, नीचे आपके बच गया 12, इस तरीके से, अब आपने इसको further solve करना है, आपको पता है, यह square root जो लिखाव है, 121, 121 एक perfect square होता है, square root of 121, 11 के equal होता है, आप calculator से भी कर सकते हैं, जैसे मैंने किया, यह 11 के equal आता है, तो इसका मतलब है, इसका answer होगा, x is equal to plus 7, plus minus, क्योंकि square root of 121, 11 के equal है, तो इसकी जगा पर 11, और नीचे 12 लिख देंगे, अब इस चीज़ को आप एक इसकी value यह हो सकती है, x is equal to 7, और एक बर minus 11 और नीचे 12, तो यह जो plus minus लिखा होता है, इसका मतलब होता है, दो possible values है, एक बर plus के साथ solve करें, एक बर minus के साथ solve करें, तो आप 11 में 7 आप add कर दें, तो कितना होजएगा, 18, और नीचे आपके बस क्या आजएगा, 12, इसको आ cancel out कर लें, तो आपको पता, यह दोनों के दोनों जी है, आपके पास 6 पर cancel out होते है, 6, 2 times 12 होता है, 6, 3 times 18 होता है, तो क्या आगया, 3 over 2, आप calculator में भी type करेंगे, तो आपको पता चल जाएगा, अब यहाँ पर भी आप देख लें, क्या है, हमारे पास 7 minus 11, तो 7 minus 11 करें, तो क दोनों answers मिल गए, यही हमने find out करके दिखाने थे, अब just इसको आपने solution set की form में लिखने है, आप लिखेंगे solution set, इस तरह की brackets डालेंगे, और इन दोनों में से किसी को भी पहले लिख सकते हैं, तो मैं लिख देता हूँ 3 over 2, minus 1 over 3, तो यह मैंने दोनों x की जो possible values है, solution set के अं एक दिए.